हलो स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है वॉल्वोक्स जेनरल करेक्टर स्टिक्स वॉल्वोक्स के सामाने लक्षन आप जानते हैं वॉल्वोक्स एक शेवाल है और शेवाल या एल्गी को प्लांट किंग्डम के थेलो फाइटा ग्रूप में रखा गया है थेलोफाइटा में उन पादबों को सम्मिलित किया गया है जिनकी plant body या जिनका पादब शरीर थेलस होता है थेलस या सुकाय से क्या मतलब है यानि ऐसा पादब शरीर जो जड़ तनापती में विभेदित नहीं होता है तो ऐसे पादबों को थेलोफाइटा में सम्मिलित किया गया है, इन पादबों में टिशू डिफ्रेंसियशन यानि उतक विभेदन नहीं पाये जाता है और इन में वैस्कुलर टिशू, यानि जायलनम और फ्लोयम भी एपसेंट होते हैं, और इन में थेलोफाइटा जो गू जेलोफ में हम उन पादवों को अध्यान करते हैं, जिने में सेल्वाल सेलündenलोस की होती है और शेवाल और ऑ्टोमक्रफिक होता है, शेवाल स्वैम्पो नियुक्त प्लक्रप और विप सस्ynn김 對, Our Wolvosi comes very easy. वर्गिकरत स्थिति के बारे में अतियन करेंगे कि इसको किन किन डिवीजन या किस क्लास ओर्डर में इसको रखा गया है वालवोक्स को डिवीजन क्लोरोफाइटा में रखा गया है तो chlorophyta में उन पादबों को संविलित किया जाता हैं उन जाता है को सम्मिलित किया जाता है जो ग्रीन होती है तो ग्रीन IGLगी cream chlorophyta में पाई जाती है इन में chlorophyll जो pigment होता है वो pre-dominant होता है इसमें reserve footprints farklı federator के members में starch होता हैs जो भोज्य पदात, संचित भोज्य पदात होते हैं, वो स्टार्च होते हैं, क्लोरोफाइटर की क्लास क्लोरोफाइसी में वाल्वक्स को रखा गया है, तो क्लोरोफाइसी में ग्रीन एल्गिस को सम्मिलित किया जाता है, और इनमें जो चल या फ्लेजिलेटेड जो एल्गीस होती है उनमें फ्लेजिला की संख्या दो चार या उससे ज्यादा हो सकती है लेकिन फ्लेजिला समाना करके होते हैं इनमें chloroplast जो पाया जाता है chlorophyc के मेंबर में उनमें pyrenoid present होता है और store जो food होता है इसमें starch होता है walvox को order walvocails में रखा गया है तो walvocails में उन शेवालों को सम्मेलित किया गया है जिनमें chloroplast present होता है vegetative cell flagellated होती है जो काई कोशिकाएं होती है उन पे कशा भी काई पाई जाती है chloroplast इनमें cup shaped होता है और इनमें जो reproduction होता है वो सम युगमा की या सम युगमा की विशम युगमा की टाइप का होता है यानि आईसो गैमस और आईसो गैमस और ऊगैमस टाइप का reproduction लैंगिक जनन पाया जाता है walvox को family walvocails में रखा गया है तो walvocails में उन members को रखा गया है जो coloni बनाती है synovium तो walvox एक synovial algae है एक निवह की रूप में बहुत सारी कोशिकाए एक group में एक colony की रूप में रहती है तो इसमें synovial algues को रखा गया है इसमें जो cells होती है अगर हम एक single cell की बात करते है तो colony की एक single cell का structure क्लेमाइडो मोनास के समान होता है और इनमें जो division होता है जब इनमें रिप्रोडक्शन होता है तो इनमें longitudinal division होता है और asexual reproduction है that is by daughter cell पुत्री कोशिका हों द्वारा इसमें एलेंगिक जनल पाया जाता है वालवकेसी के मेंबर में और वाइश जो है इसका that is वालवक्श तो यह इसकी वरगिक्रत इस्थिति है division chlorophyta, class chlorophyce, order वालवकेस, family वालवकेसी and genus वालवक्श वालवक्श को सबसे पहले लिवन हॉक ने 1700 में रिकॉर्ड किया था जो शेवाल वालवक्श से वो फ्रेश वाटर में तालाब में पोखर में जल्स रोतों में पाया जाता है इसकी naturally क्योंकि शेवाल है तो autotrophic है और autotrophic है तो यह photosynthesis द्वारा अपना भूजन स्वम बनाते हैं और oxygen रिलीज करते हैं तो यह production करते हैं oxygen का तो इसके साथ साथ यह कुछ aquatic organism का भूजन भी बन जाते हैं वॉल्वक्स औरियस यह algal bloom बनाता है जो harmful रहता है यानि इतनी तेजी से multiply होता है कि पूरा जो जल्स रोत होता है जहां पर यह पाये जाते हैं वहां पर पूरा multiply होकर के बहुत अधिक मात्रा में फेल जाते हैं और उसका जो सते होती है उसको cover कर लेते हैं तो यह पुंज लाइक स्ट्रक्चर पिंड के समान बहुत सारा पुंजों में जल पुंजों में विभक्त फेल जाते हैं और जो aquatic organisms होते हैं उनके लिए harmful होते हैं वाल्वॉक्स के लगबग 20 जातियां पाई जाती है और सभी जो जातियां होती है वो fresh water होती है या यह अलवणिये जो जल होता है उसमें पाई जाते हैं यह temporary और permanent जो pond होते हैं या जल स्रोड जो होते हैं उनमें गोलकार पिंडो के रूप में पाई जाती है रेनी सीजन मे इनका बहुत तेजी से जब इनका मल्टिप्लिकेशन होता है तो यह उस वाटर बॉड़ी के उपर पूरी ग्रीन सतय के रूप में दिखाई देती हैं यह कॉशिकाओं का ग्रूप जो निश्चित संख्या में होती है और निश्चित इस्तिती में वह कोशिकाओं पाई जाती है और ग्रूप में फॉर्म हो जाती है तो उसे सीनोबियम कहते हैं सीनोबियम में जो कोशिकाओं की संख्या होती है वो पांसो से लेका साथ हजार तक इनकी कोशिकाओं पाई जाती हैं भारत में पाई जाती हैं वालवॉक्स की जिसमें से मुख्यत है वालवॉक्स ग्लोबिटर वालवॉक्स औरियस वालवॉक्स प्रॉलिफएकस और जीलेटिनेस मेट्रिक्स परीदी परेंग से होझा फेल थे उठाल मिये बीच मेल गुड जेक्स जराति जेलेट्ट मेट्रिक्स से परेंगें पूरी पे जैसे कोशी काये हैं और पीच में जलेटिनेस मैट्रिक्स बढ़ा होता है तो यह एक बॉल लाइक स्ट्क्चर बनाती है इसलिए वाल बॉक्स को रोलिंग एलगी भी कहते हैं क्योंकि यह जल प्रभा के साथ साथ जो पानी का फ्लो होता है उसके साथ साथ यह लु साथ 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 स इस सिनोबमились बॉल्वक्स सिनोब्याइम इस साल ठोजी कोशिकाएं सॉमेट के सेल कोशिकाएं, जञ सेल काय कोशिकाएं, जर्म चैण Aofall इनली साल कोशिकाएं, पर कोशिकाएं काय कोशिकाएं जो अगर भाग होता है वो papillate होता है थोड़ा pointed होता है और इनका protoplasm, plasma membrane, cytoplasm, nucleus, chloroplasm, contractile vacuoles, eye spot and flagella में विभेतित होता है तो इसका जो बहुत सारी इसमें संदशनाय पाई जाती हैं तो इसकी संदशनाव में जो plasma membrane होती है वो cell wall के अंदर की और एक पतली semi-permeable membrane होती है जो कि cytoplasm की periphery पर पाई जाती है जो इसकी cytoplasm की परिसीमा बनाती है ये कोशी का द्रव में एक cup shaped chloroplast पाया जाता है ये chloroplast नीचे से चोड़ा होता है ये chloroplast पाट होता है कोशी का को जो नीचे चोड़ा भाग होता है तो ये papillama अगर हम आपको के रहें नाशपती क्या जो इसकी सेल होती है वालवोक्स की वह आगे से पॉइंटे होती है और नीचे से ब्रॉड होती है तो chloroplast भी जो होता है वह बन जाता है ये chloroplast के निचले चोड़े भाग में लगबग मध में बीच में पाईरिनॉट पाया जाता है ये पाईरिनॉट का जो सेंट्रल कोर हो और यहां पर लिखा हुआ नहीं है यह पाईरिनोड है तो यह पाईरिनॉट का सैंटर परिशन होता है हे प्रोटीन का बना होता है और इसके चारो смच है यह चोर्र होती है िस सेल के आगे के भाग पर अग कर में कoring क्लोलोब्लास्थ द्वारा निरमित जो खोखला प्य कोशिका के आगे contractile vacuoles प्रेजेंट होती है यह contractile vacuoles osmo regulation करती है यानि जो रसा कर्षन होता है उसका विनिमे करती है उसको regulate करती है contractile vacuoles जिनने अकुंचल शीर रिखतिकाएं कहा जाता है इनके कुछ नीचे एक red eye spot होता है यह contactile vacuoles और यह eye spot यह वाला तो eye spot इसमें पाये जाता है जो red color का होता है यह एक रंगीन जो biconvex photo sensitive lens द्वारा निर्मित होता है और इसमें एक प्लेट नुमा वर्णक्ट्यू तेरी पट्टिकाओं से निर्मित होता है यह eye spot यह जो cells होती है इनको light का वह कराता है light sensation इसमें ह इसमें आगे की तरफ दो फ्लेजिला पाये जाते हैं कोशिका के अगरभाग में जो नियूरो मिटर जोपकरण होता है उससे सल्लग में रहते हैं दो जो फ्लेजिला होती है यह विपलेश टाइप की होती है यह विपलेश टाइप की होती है यह विपलेश टाइप की होती ह तो यह प्रतोड यानि विपलेश टाइप की ये फ्लेजिला होती है, दो जो कि अगरभाग पर पाई जाती है, सीणों जो प्रते कोशिका हो थी है, वो एक एकाई के रूप में कारे करती है, युनिट सेल की तरह कारे करती है, और ये एक दूसरे से साइटो प्लास्मिक स्ट्रेंड द्वारा जुड़ी रहती हैं पूरी कोशिकाएं जो हैं ग्रूप में ये जिलेटिनस जो सब्स्टेंस होता है उससे परिबत रहती है लेकिन कोशिकाओं में आपस में भी जिलेटिनस से परिबत रहती है अगे कोशिका भी जिलेटिन से परिबद रहती हैं तो ये हर कोशिका के आसप़ जिलेटिनस आवरन या जिलेटिनी आवरन पहाए जाता है एक दुसरे से सैटोप्लास्मिक स्ट्रेंड द्वारा जुड़ी रहती है के इसमें दो तरह की सेल जैसे आमने आपको बताएं सीनोबियम में दो तरह की सामीतिंक सेल एंड जंग सेल शादतर फ्लेजिलेटिड होती हैं यह कश्याभाय death यह जर्म Nagषल जुक्त होती हैं जंग सेल यो अगरबहाग में पाई जाती हैं जो लिरोंत हैं कोशिका इस तरफ काई कोशिकायं पाई जाते हैो, और यह इनको move करते हैं आगे की तरफ जो जनन कोशिकाओं का जो आकार होता है वो वेजिटेटरी सेल से बड़ा होता है लेकिन इनकी संख्या कम होती है और यह पीछे की तरफ इस्थित होती है तो यह हमने आपको बताया कि सीनोबियम क्या होता है वालवक्स किस फॉर्म में पाये जाता है सीनोबियम जिसमें निशित संख्या में निशित इस्थिति पर कोशिकाओं पाये जाती है जैसा कि हमने आपको बताया कि जो काई कोशिकाओं होती है वो अग्र सिरे की तरफ और जो रिप्रोड़क्टिव या जनन कोशिकाओं होती ह में steady कराएंगे wall walks में किस तरह से जनन की क्रिया विधी होती है वो हम अगली class में अध्यान करेंगे thank you